नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। और आज का बाजार बहुत ही ज्यादा खतरनाक रहा। खतरनाक क्यों ना, क्योंकि जहां जहां लोगों ने बाइंग करने की कोशिश की वहां उनकी पिटाई हुई। अगर देखने की कोशिश करें तो बाजार सुबह जो भी लेवल बाजार के रहे वही हम बहुत क्लियर थे कि कल का जो लो था वो आज एक बार फिर से टेस्ट होना चाहिए और वही दस बज के पाँच मिनट के आसपास वो लो टेस्ट हुआ। वो लो टेस्ट ऐसा हुआ कि उसके बाद से बाजार वापस 800 के आसपास गया और हम बहुत क्लियर थे Trading room में। ये सब काटा पीटी जो की हुई है, जो ट्रेंड लाइन्स रहो हैं, सब हमारे जो जोन्स हमने मार्क किए हुए सब Trading room में हमने लाइव मार्क किए थे। लाइव मार्केट में डेली Trading room होता है हमारा और यहाँ पे हमने देखा था कि 800 के ऊपर बाजार जाएगा तो सेलिंग देखने को मिलेगी। बाजार ने काफी देर कंसोलिडेशन करने की कोशिश की और कहीं ना कहीं बाजार लग रहा था कि एक बार के लिए शायद 800 के ऊपर चला जाएगा, बट option chain हमारे पास एक ऐसा टूल है जो बहुत ही क्लियरली बता रही थी कि नहीं जाएगा। और बाजार ने एक रिवर्सल जर्नी ली और Trading room के मेंबर्स को बहुत ही क्लियरली कह दिया गया था कि आपको बाइंग में आज बिल्कुल नहीं बैठना है, आज बाजार में शॉर्ट बिल्डअप है। जैसा कल लॉन्ग बिल्डअप देखने को मिला था, आज बाजार में शॉर्ट बिल्डअप देखने को मिला। और हम बिल्कुल भी जब शॉर्ट बिल्डअप होता है तो हम सेल ऑन राइज का ट्रेड लेते हैं, हम बाय ऑन डिप्स के ट्रेड लेने की कोशिश बिल्कुल भी नहीं करते हैं। तो यहाँ पे बाजार 800 के ऊपर एक बार निकला बट वहां से फेल हुआ और लगातार जर्नी बाजार ने सेलिंग की। और कल का जो हमारा ये कल से हमने एक जोन मार्क किया था उसी जोन में एग्जैक्टली बाजार ने बाइंग की। 600 के आसपास से बाजार ने लो लगाया, 650 के आसपास, वहां से एक सपोर्ट मिला उसको और वो सपोर्ट भी एविडेंट था, बहुत ही क्लियर था हमारे पास में। और वहां से बाजार में बाइंग हुई और अच्छी खासी ऑलमोस्ट 800 के आसपास तक, मतलब ऑलमोस्ट 150 पॉइंट की रिकवरी बाजार में देखने को मिली। और आखिरी क्षणों में बाजार फिर से 2 बजे के बाद से फिर से गिरा, क्योंकि कहीं ना कहीं पुतिन का स्टेटमेंट आया और पुतिन के स्टेटमेंट के बाद में बाजार गिरा और कहीं ना कहीं बाजार में एक डर तो था ही कि आज फेड की मीटिंग है और ये वीडियो मैं अभी 8 बजे बना रहा हूँ, उसके बाद ये जो फेड का जो रिजल्ट आएगा कि फेड रेट हाइक करेगा या नहीं करेगा, हो सकता है 1% रेट हाइक करे, हो सकता है हाफ परसेंट करे, हो सकता है पॉइंट सेवन करे, बट जैसा इन्फ्लेशन की बात हो रही है, जैसे ग्लोबल क्लूज देखे जा रहे हैं, वहाँ लग नहीं रहा है कि कुछ हल्का डिसीजन लिया जाएगा फेड के थ्रू। तो फेड का एक डर है, बट कहीं ना कहीं ग्लोबल मार्केट्स को देखने की कोशिश करें तो ग्लोबल मार्केट्स ठीक ठाक दिखाई देती हैं और अभी हाल फिलहाल शायद they are waiting for some good news में भी, लाइक अगर आप देखेंगे तो यूट्यूब पे भी, जो गूगल पे भी बहुत सारी न्यूज़ हैं जो कह रही हैं कि शायद लोग पॉजिटिव हैं इस फेड को लेके। और अभी अगर हम देखने की कोशिश करें कि अभी इस समय कैसा चल रहा है तो यूएस मार्केट 147 प्लस है और जो फ्यूचर्स हैं, डाउ फ्यूचर्स जो है वो 180 पॉइंट प्लस है, S and P 523 point plus है, नैस्डैक 100 IT index 39 point plus है। और बाकी अगर फ्यूचर्स की बात करें तो जर्मनी भी 77 पॉइंट प्लस है। और ये एक इंटरनेशनल रुझान तो ठीक है, बट कहीं ना कहीं बाजार का हमारा जो Nifty का जो लेवल रहेगा वो क्या रहेगा। देखिए हर बाजार के अपने लेवल्स हैं, अपने ट्रेडिंग लेवल्स हैं, अपने अपने फंडामेंटल्स हैं। आज की डेट में कल जो हमने कहीं हमने जो अदानी विलमार कल 740 पे लिया था, आज वो 810 के आसपास हमने बेचने की कोशिश की, नहीं बिका, 796 पे बेच के बाहर हुए और अदानी विलमार ने बहुत ही ज्यादा वॉलेटिलिटी दिखाई दी। आज के जो Nifty के जो गेनर्स थे, बेसिकली जो Nifty में जो बढ़ने वाले स्टॉक रहे वो कौन से रहे, वो सिर्फ और सिर्फ एफएमजी सेक्टर से रहे। एफएमसीजी में ब्रिटानिया 3% बढ़ा, हिंदुस्तान लीवर 1.5% के आसपास, आईटीसी 1.5% के आसपास, अपोलो हॉस्पिटल्स 1% के आसपास बढ़ा और बजाज फाइनेंस ने थोड़े बहुत सपोर्ट करने की कोशिश की, टेक महिंद्रा थोड़ा सा फ्लैट था, बट कहीं ना कहीं Nifty को जो मूव कराने वाले स्टॉक्स थे वो आ, सभी एफएमसीजी स्टॉक्स ही थे जो बाजार को होल्ड करके रखे हुए थे। बाकी कोई खास हमें एक्टिविटी बाजार में आज देखने को नहीं मिली। तो कल का लेवल क्या रहने वाला है? यहाँ पे बाजार ने जिस लेवल को आज टेस्ट किया 689 के लेवल को या हम कहें 700 के लेवल को, उसी के आसपास ही Nifty बंद हुई है। तो यहाँ पे 689 एक मेजर मेजर लेवल का रोल प्ले करने वाला है। आप समझ लीजिए 689 का लेवल अगर कल टूट जाता है तो हमारे पास बाजार में गैप से बाजार खुलेगा सत्रह हजार पाँच सौ छप्पन के आसपास तक। 556 का एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग लेवल है। और फेड क्या बिहेव करता है, फेड की स्टेटमेंट के ऊपर में मार्केट कैसा बिहेव करता है ये देखना होगा। तो इसलिए सेफ साइड पे होने के लिए हम लोगों ने आज कुछ पेयर कैरी किए हैं गाइज, जो Trading Room के मेंबर्स थे। और Trading Room ने आज intraday में आ, काफ़ी प्रॉफिट अर्न किए। देखिए चलो देखते हैं कि आज जब सुबह मॉर्निंग में, हालांकि आज मैं Trading Room थोड़ा लेट स्टार्ट किया था, और ये हमारे आज के प्रॉफिट के स्क्रीनशॉट्स हैं जो सुबह से आना शुरू हुए थे। अट्ठारह सौ रुपये का प्रॉफिट किसी ने कमाया, आ, फिर टोटल में दिखाया तो तेरह सौ रुपये के आसपास कुछ कमाया। और यहाँ पे जो पोजीशंस थी बारह हज़ार रुपये कमाए सदाशिव ने, आप जानते हैं हमारे TRADING के एक्टिव मेंबर है, तीन हज़ार रुपये बलरामपुर चीनी में आ, कमाए। और ये देखिए this was Adani Wilmar. Adani Wilmar में हमारे ही क्लाइंट ने एक लाख सैंतीस हज़ार रुपये कमाए, सत्येंद्र सिंह जी ने, बहुत ही शानदार आठ हज़ार एक सौ छब्बीस रुपये कमाए नेहा ने। और ये सब नाम मुझे याद है क्योंकि मेरे ही Trading Room के मेंबर्स है तो मुझे सब रहता है। ये विनय का है तेरह सौ रुपये के आसपास में, और चार हज़ार दो सौ अस्सी रुपये। और ये पेटीएम का ऐड था, ठीक है। पेटीएम में अगर आपको अकाउंट खोलना है, बहुत ही ज़बरदस्त फीचर्स है पेटीएम के गाइस, लिंक डिस्क्रिप्शन दिया है। किसी भी ब्रोकर के साथ अगर आप अकाउंट खोलना चाहते हैं जो इंडिया के बेस्ट ब्रोकिंग हाउसेज हैं जैसे पेटीएम, फायर्स, ज़ीरोधा, अपस्टॉक्स या किसी के साथ भी आप खोलना चाहें तो आप दिए गए डिस्क्रिप्शन में लिंक से आप खोल सकते हैं। और अगर आप पेटीएम से अकाउंट खोलते हैं तो आप फाइव हंड्रेड रुपीज़ के कैशबैक एलिजिबल हो जाते हैं, बट उसके लिए आपको Trading Room को ज्वाइन करना होगा, आपको मंथली पैकेज लेना होगा। Monthly package plus Paytm will be five hundred rupees pass back to you, right, ठीक है। फीचर्स बहुत अच्छे हैं पेटीएम के, आप यूज करके देखिएगा। और यहाँ पे भी कुछ एक ज़बरदस्त प्रॉफिट आज देखने को मिला। देखिए ये बाईस हज़ार रुपये का है, ये हमारे Trading Room मेंबर्स हैं, ये उनके प्रॉफिट्स हैं गाइस। देखिए आप पता नहीं क्या मिस कर रहे हैं, आप मुझे मालूम नहीं आप क्या टिप प्रोवाइडर्स के चक्कर में पड़े हैं। यहाँ कोई टिप्स नहीं दी जाती, आपको हैंड होल्डिंग की जाती है, TRADING कराई जाती है। Three thousand four hundred fifty three, मैं बिल्कुल भी सेबी रजिस्टर्ड नहीं हूँ, बट लोगों को हैंड होल्डिंग करने की कोशिश करता हूँ कि बाजार कैसा चल रहा है, अपना एनालिसिस शेयर करता हूँ, तो लोग ट्रेड लेते चले जाते हैं। सात हज़ार तीन सौ रुपये और ये दस हज़ार छः सौ आठ रुपये। लोग अपने अपने स्क्रीनशॉट भेजते हैं, कोई भी एडिटिंग नहीं है गाइस, ये बिल्कुल एडिटिंग नहीं है। अगर आपको इसका प्रूफ देखना है तो आप Trading Room ज्वाइन कीजिए, आपको पता लग जाएगा। और ये हमारा सुबह का प्रॉफिट था छः हज़ार तीन सौ सतहत्तर रुपये, और ऐसे ही प्रॉफिट्स हमारे स्क्रीन पे भरे हुए हैं। तो यहाँ पे कल Nifty के लिए अगर आपको काम करना है, आप भी Trading Room का हिस्सा होना चाहते हैं तो आप इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में रिगी पे का एक लिंक है, ज्वाइन कीजिए, क्लिक कीजिए और देखिए बाजार में कैसे हैंड होल्डिंग होती है, कैसे बाजार में ट्रेड लिए जाते हैं, बाजार में ट्रेंड के साथ कैसे काम किया जाता है। हमें फर्क नहीं पड़ता बाजार ऊपर के नीचे है। आज जो हमारी पोजीशंस रही, जो हम लेके गए हैं, जो पोजीशंस देख लेते हैं क्या पोजीशंस है। और हमारी आज की पोजीशंस जो हमने कैरी की है सत्रह हज़ार सात सौ की कॉल ऑप्शन, सत्रह हज़ार सात सौ की पुट ऑप्शन, एक पेयर लिया है, पेयर लेने की कोशिश की, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी नहीं की है।
एक लिमिटेड क्वांटिटी में काम किया है ये देखने के लिए कि कहीं अगर फेड का अगर एक अच्छा खासा भूचाल देखने को मिलता है, चाहे ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ, अगर 200-300 पॉइंट की Nifty मूवमेंट आती है तो पेयर हमें कम से कम 20 से 30 परसेंट की रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट हमें दे सकता है। और दूसरा पेयर हमने बनाया Bank Nifty में इकतालीस हज़ार दो सौ की कॉल पुट में हमने एक पोजीशन बनाई है जो बंद होते होते प्रॉफिट में है, बट देखना हुआ कल कैसा रहेगा। बहुत ही लिमिटेड काम करते हैं, रिस्क लेना चाहिए। कल एक्सपायरी है, एक्सपायरी बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो कल हम ट्रेड जो लेंगे, बाइंग बनेगी Nifty की जब 17,822 के ऊपर निकले। option chain हमें कहे कि हाँ ठीक है निकलना चाहिए। ट्रेंड ट्रेडिंग कैलकुलेटर का लेवल हमारे सामने है और अगर बाजार ने कल डाउनफॉल दिया तो 17,556 तक का तो बाजार दिखाई देता ही है देता है। अगर उसके नीचे भी एक्सट्रीम केसेस में अगर मार्केट ने सेल ऑफ दिया तो 400, 424 एक ऐसा जोन होगा जहां हम बाइंग तलाश कर सकते हैं, जहां पे बाइंग ले सकते हैं। और वहां से अगर बाइंग आती है तो कम से कम 100 पॉइंट के आसपास की आपको रिकवरी रैली मिलेगी, रिलीफ रैली मिलेगी। आप ट्रेडर हैं, आप ये मत सोचिए कि बाजार में मंदी है, रिसेशन है, ये है वो है। ट्रेडर का धर्म है TRADING करना और Nifty के वो 50 पॉइंट निकालना जो कंफर्म उसको कम से कम 2 से तीन हजार रुपए पर लॉट बना के देंगे। ये आपके ऊपर है कि आप एक लॉट में काम करते हैं, दस लॉट में काम करते हैं, बट आपका ट्रेड गिना चुना होना चाहिए। जैसे Trading Room के मेंबर्स क्या करते हैं, दिन में दिन भर में सिर्फ वेट करके दो या तीन वो ट्रेड लेते हैं, सिर्फ दो तीन या चार ट्रेड मैक्सिमम। और सुबह का पैसा जो सुबह साढ़े दस से पहले आ चुका होता है। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग एक्सपायरी होने वाली गाइस, सबकी नजरें फेड के ऊपर रहने वाली हैं। फेड क्या गुल खिलाता है और क्या हमारे लिए अच्छी और बुरी न्यूज लेकर आता है। तो स्टॉक्स फाइंडिंग करनी है, Nifty करनी है, Bank Nifty करनी है, join the trading room right now. और Trading Room की फीस क्या है? जी हाँ, Trading Room के सिर्फ तीन ही पैकेजेस है गाइस, और ये बहुत ही बहुत अफोर्डेबल है। अफोर्डेबल क्यों है देख लीजिए। अगर आप ट्राई करना चाहते हैं, आपको शक है क्या है क्या नहीं, तो हज़ार रुपये खर्च कीजिए, समझ में आ जाएगा। अगर आपको भरोसा है तो एक हफ्ते का प्लान लीजिए चौबीस सौ रुपये, और एक महीने का प्लान डबल सिक्स डबल सिक्स जो सिर्फ दो सौ रुपये रोज के पड़ते हैं, शायद आपके किसी भी एम टू लॉस से ज़्यादा। और किसी भी अगर आप डिस्काउंट ब्रोकर से अगर आप अकाउंट खोलना चाहते हैं, हमारे लिंक से खोलिए, हमारे Trading Room में ज्वाइन कीजिए और बेनिफिट उठाइए। चलिए मिलते हैं कल सुबह। Bye bye, see you, take care, जय हिंद।